नमस्कार, KNOCKINGNEWS डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। आपका जो मोबाइल फ़ोन है, अगर ये एंड्रॉयड फ़ोन है तो इसके अंदर बहुत कुछ बदलने वाला है। आपका पूरा एक्सपीरियंस बदल जाएगा और जो अभी तक आपके मोबाइल फ़ोन में नहीं हुआ था या आप कर नहीं पा रहे थे, वो अब हो सकता है कि आप कर पाएँ। एक बड़ा फैसला आया है कंपटीशन कमीशन का, उसके बाद गूगल को आपके मोबाइल फ़ोन में बहुत सारे बदलाव करने पड़ेंगे और वो बदलाव क्या हैं, वो प्रस्तावित बदलाव क्या हैं, आज उसको हम समझेंगे। हम ये भी समझेंगे कि गूगल की वो कौन सी गलती थी जिसके कारण गूगल को गूगल के ऊपर जुर्माना लगाया गया। हम समझने की कोशिश करेंगे कि इतना बड़ा जुर्माना अभी गूगल भरेगा या अदालत में जाएगा, अभी उसका पक्ष भी नहीं आया है। लेकिन ये खबर बहुत रोचक है और पूरा हमारा मोबाइल एक्सपीरियंस बदलने वाली है। हमारे मोबाइल को लेकर हमारा पूरा का पूरा अनुभव बदलने वाला है। क्या ये चीन जैसा हो जाएगा या कुछ और ऐसा हो जाएगा, हम नहीं जानते हैं, लेकिन जो इशारे मिल रहे हैं कंपटीशन कमीशन के फैसले से, उससे लगता है कि अब गूगल की तस्वीर, ख़ास तौर पे एंड्रॉयड की तस्वीर बदलने वाली है। अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारा यूपीआई आईडी डिस्क्रिप्शन में, उसके ज़रिए आप भुगतान कर सकते हैं। स्क्रीन पर भी आपको एक क्यूआर कोड दिखाई दे रहा होगा जिसे स्कैन करके आप हमें धनराशि दे सकते हैं। मैं अभी आया। दरअसल 1337 करोड़ रुपए और 76 लाख ऊपर से इतने रुपए की पेनल्टी लगाई है। और ये जो पेनल्टी है ये कैसे तय होती है? ये इससे तय होती है कि 2018 से लेके अब तक गूगल ने हिंदुस्तान में जितना रेवेन्यू जनरेट किया है ये उसका 5% है जो उसके ऊपर लगाई गई है पेनल्टी। आप सोचिए 1337 करोड़ और 76 लाख ऊपर से इतनी बड़ी पेनल्टी लगाई गई है। और ये पेनल्टी जो लगाई गई है इसमें कंपटीशन कमीशन ने बहुत सारी, इसमें बहुत तकनीकी है, मैं इस पर जाना नहीं चाहता हूँ, लेकिन कंपटीशन कमीशन ने ये कहा है कि जो आपकी जो डोमिनेंट पोजीशन थी, यानी आपकी जो गूगल के अंदर आपकी जो ताकत है, आप मोबाइल फ़ोन खरीदता है आदमी तो आपका एंड्रॉयड ही चलाता है, तो एंड्रॉयड की जो का जो वरद हस्त था, या कहें कि इसकी जो सबसे बड़ी ताकत थी, जिस जो उसके पास शक्तियाँ थीं, उनका उसने दुरुपयोग किया है। अब दुरुपयोग कैसे किया है? दुरुपयोग ऐसे किया है कि जब वो आपके पास में, जब आप मोबाइल फ़ोन खरीदते हैं तो गूगल अपने पास से ही कुछ एप्लीकेशन आपको डाल के दे देता है। जैसे Play Store आपको डला डलाया मिलता है, इसके अलावा YouTube मिलता है, क्रोम ब्राउज़र मिलता है और बहुत सारी चीज़ें आपको डली डलाई पहले से मिलती हैं। और इन चीज़ों को आप अपने फ़ोन से अनइंस्टॉल भी नहीं कर सकते। अगर आप चाहें कि आप गूगल Play Store को अनइंस्टॉल कर दें या आप Google Chrome को अनइंस्टॉल कर दें, Google Search को अनइंस्टॉल कर दें, तो आप नहीं कर पाएंगे।
कंपटीशन कमीशन का मानना है कि यही काम गलत किया है। उनका कहना यह है कि आप जो है वो लोगों को मजबूर करते हो कि वो आपका ही एप्लीकेशन इस्तेमाल करें और इसके कारण जो आपके प्रतिद्वंदी हैं उनको समान अवसर नहीं मिल पाता है। आप अपने Play Store से एप्लीकेशन बेच के पैसे कमाते हो, दूसरे का एप्लीकेशन बिक नहीं पाता है। आप अपना सर्च इंजन ही आगे आगे रखते हो, अपना सर्च इंजन डाल देते हो तो लोग गूगल पे ही सर्च करते हैं, तो जो दूसरे सर्च इंजन हैं उनके ऊपर लोग नहीं जा पाते हैं। इस तरह के आरोप लगे हैं। अब आप कहेंगे कि कंपटीशन, देखिए कंपटीशन कमीशन है, जाग जाता है कभी-कभी। इससे पहले मैंने कई बार कई मामलों में देखा किस तरह से मोनोपोली हो रही है, पूरे के पूरे एक खास सेक्टर पे एक खास कंपनी, एक खास उद्योगपति की छाई हुई है। लेकिन कंपटीशन क्यों ज़रूरी है? कंपटीशन दरअसल पूंजीवाद की आत्मा है। हमें और आपको ये समझाया जाता है कि जब पूंजीवाद आएगा, जब पूंजीवादी व्यवस्था होगी, खुली अर्थव्यवस्था होगी, तो आपको खुला कंपटीशन होगा। भाई जो भी आएगा वो अपनी दुकान खोल लेगा, दो ऑपरेटर चार ऑपरेटर होंगे, जो बेहतर सर्विसेज देगा वो रह जाएगा और इस कंपटीशन के चक्कर में जो आम उपभोक्ता है उसको लाभ मिलेगा। यानी जब दो कंपनियों के बीच में कंपटीशन होगा तो आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी। लेकिन हमने देखा है कि हमारे देश में जो कंपटीशन के बजाय बड़े-बड़े उद्योगपति सिंडिकेटिंग कर लेते हैं। पिछले दिनों मैंने बताया था कि किस तरह से एक मोबाइल कंपनी का नेटवर्क है, सारी मोबाइल कंपनियां उसी को एक्सेस कर रही हैं, तो कंपटीशन कहाँ बचा? यानी उसी टॉवर से एक, उसी टॉवर से दूसरा, उसी टॉवर से तीसरा और चौथा अगर ऑपरेटर आ रहा है तो कंपटीशन कहाँ बचा? सरकार और कंपटीशन कमीशन इस तरफ से आंख बंद कर लेते हैं। गूगल के खिलाफ जो सुनवाई की गई है वो एक गुप्त, गुप्त शिकायत के आधार पर की गई है। किसी व्यक्ति ने गुप्त शिकायत की थी, उस पर जांच की गई, उनकी कंपटीशन कमीशन की एक इन्वेस्टिगेटिव विंग है जिसके आधार पर यह निष्कर्ष निकाला गया। अब ये गूगल पे एक दबाव बनाने की कोशिश भी हो सकती है, क्योंकि अभी तक जिस तरह से तरह-तरह से अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस थे, फेसबुक के ऊपर आरोप लगा था कि किस तरह से वो सरकार के लिए काम करती है, तरह-तरह की चीज़ें निकल के आई हैं, बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ। उसी तरह से गूगल के ऊपर लेकिन अभी तक ऐसा कोई आरोप नहीं लगा था कि सरकार के दबाव में हो गया हो। एक बात ये भी कही जा रही है, क्योंकि गूगल जिस तरह की सर्विसेज यहाँ दे रहा है वो दुनिया भर में देता है, तो अचानक ऐसा क्या हो गया कि हमारे यहाँ पे हमको वो, अ, एंटी कंपटीशन लगने लगा। भाई अगर आप एप्पल पे जाते हैं तो एप्पल पे भी आपको सफारी से ही सामान मिलता है ना, वहाँ तो और ज़्यादा एक्सक्लूसिविटी है। आप एंड्रॉयड पे तो एक आदमी दूसरे को फिल्म देख ले देख सकता है, लेकिन वहाँ पे फिल्म नहीं आप भेज सकते एक दूसरे को। वहाँ फिल्म आपको उनका जो अपना प्लेटफॉर्म है वहीं से ही निकाल के देखनी पड़ेगी।
तो इस तरह से, लेकिन ये जो भी है एक फैसला आया और उस फैसले का मतलब ये है कि आप एक तो इतनी रकम जमा करो, दूसरा आप अपनी इन सब चीज़ों को बदलो। तो बदलने का मतलब ये है कि हो सकता है कि अगला अपडेट जब आए एंड्रॉयड का, अगर इस फैसले को गूगल स्वीकार कर लेता है, क्योंकि एक हज़ार तीन सौ कुछ करोड़ की रकम है, आसानी से कोई देता नहीं है, तो अगर वो स्वीकार कर लेता है तो आने वाले समय में हो सकता है कि आपका, आपके मोबाइल से अगर आप चाहें Play Store को हटाना, जैसे सारी एप्लीकेशंस को आप हटा सकते हैं, वैसे आप गूगल के एप्लीकेशंस को भी हटा सकते हैं, क्योंकि इसमें गूगल म्यूजिक है, गूगल टीवी है, बहुत सारी एप्लीकेशन है जो वाकई हमको नहीं चाहिए होती है, लेकिन हम हटा नहीं पाते हैं क्योंकि वो गूगल की हैं। अब इस फैसले के बाद में उन एप्लीकेशंस को आप हटा पाएंगे। कंपटीशन कमीशन की जो प्रेस रिलीज है वो ये कहती है कि बाकायदा जो YouTube का भी डोमिनेंस है उसके पीछे भी गूगल की मोनोपोली ही है, और गूगल पे बहुत सारे मुकदमे चलते रहते हैं। अभी हाल में हिंदुस्तान भर के अखबार वालों ने एक मुकदमा किया था गूगल के ऊपर, और ये कहा था कि गूगल जो है वो अपने यहाँ पे न्यूज़ स्टैंड पर और दूसरी जगहों पे हमारी खबरों का इस्तेमाल करता है, हमको पैसे नहीं देता, और बल्कि हमसे ये भी कहता है कि आप हमको खबरें दोगे तो हम आपको सर्च में ऊपर रखेंगे, अगर हम सर्च में ऊपर रखोगे तो हमको ज़्यादा लोग आपका पोर्टल देख लेंगे, अगर आप हमको खबरें नहीं दोगे तो हम नहीं देंगे। क्योंकि ये ऑस्ट्रेलिया में अभी हाल में मामला हुआ था और वहाँ पे भी गूगल के साथ में और वहाँ के जो न्यूज़ ब्रॉडकास्टर्स हैं उनके बीच में एक विवाद हुआ, जिसमें ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने एक फैसला दिया कि गूगल का अगर कोई गूगल पे कोई खबर को पढ़ता है तो उस खबर पे जिसने खबर लिखी है, जिस समाचार माध्यम की खबर है, उसको रॉयल्टी देनी पड़ेगी। तो ये एक बड़ा सवाल है। इसके अलावा और भी आरोप लगे हैं, एक और भी गूगल के खिलाफ याचिका गई है कंपटीशन कमीशन में, जिसमें ये बताया गया है कि जो गूगल पे एप्लीकेशन आप डालते हैं उसके अंदर इन ऐप परचेजेस जो होते हैं, यानी एप्लीकेशन के अंदर अगर आप कुछ खरीदते हैं, जैसे कि आप पबजी खरीद रहे हैं, पबजी खेल रहे हैं, पबजी के अंदर आप कई बार कुछ कॉइन्स खरीदते हैं, कई बार आप उसमें कपड़े खरीदते हैं, आपका आपका जो कैरेक्टर होता है उसके उसकी बंद तरह तरह के डिज़ाइन वाली बंदूक खरीदते हैं, टोपियाँ खरीदते हैं, उसमें तीस परसेंट का भुगतान करना पड़ता है। तो ये कहा जा रहा है कि ये मोनोपोली का गलत फ़ायदा उठाता है गूगल की, तीस परसेंट गूगल बीच में ले लेता है और उसके कारण वो लोग जाहिर बात है और महंगा करते हैं प्रोडक्ट को, तो जनता को उसकी मांग झेलनी पड़ती है। एक आरोप ये लगा है। इसके अलावा और भी आरोप हैं गूगल के ऊपर। ये भी आरोप है कि वो अपने Play Store के ज़रिए ही और वो एक ख़ास प्रोटोकॉल में ही खबरों को और दूसरी चीज़ों को जाने देता है। कुछ शिकायतें ऐसी भी हैं कि बहुत सारी एप्लीकेशंस पे जो विज्ञापन चलता है उसको उसके अंदर भी गूगल अपना कमीशन लेता है और बहुत सारी चीज़ें। अब बहरहाल यह है कि कंपटीशन कमीशन का फैसला आ गया है और अगर ये फैसला गूगल स्वीकार करता है और इस जुर्माने को भरता है, जो बहुत बड़ी रकम है, आप सोचिए तीन साल का, चार साल का गूगल की जो कमाई है हिंदुस्तान से उसका पाँच प्रतिशत है।
और उस रकम को भरने के बाद भी गूगल को कई बदलाव करने पड़ेंगे जो कि एप्लीकेशन के बाय डिफ़ॉल्ट शामिल होने या नहीं होने पर है। जैसे मान लीजिए आपने एंड्रॉयड इंस्टॉल किया तो चीन में अभी क्या होता है कि आपको वहाँ पे गूगल के एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होंगे। उनका अपना सर्च इंजन है, उनका अपना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, वही आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन भारत में आपका गूगल का बाई डिफ़ॉल्ट आ जाता है और उसको आप हटा नहीं पाते हैं। बहुत सारी एप्लीकेशन रहती हैं, इसको आप अनइंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। लेकिन हो सकता है कि आने वाले समय में आप उन एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल कर सकें अगर इस फैसले को गूगल स्वीकार करता है। अभी फ़िलहाल बहुत सारा पानी बाकी है और गूगल पे इस तरह के आरोप लगातार लगते रहे हैं और अगर इस तरह का बड़ा झटका गूगल को भारत से लगता है तो पूरी दुनिया में गूगल के कारोबार पर भी इसका असर पड़ेगा, क्योंकि पहले ही गूगल में भी कर्मचारियों की छटनी की सुगबुगाहट है। सुंदर पिचाई कह चुके हैं कि अब वेतन वेतन की तरफ ध्यान देने से ज़्यादा काम पे फोकस करना चाहिए, बाकी सब ठीक रहेगा। इसमें भी एक संकेत है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।